Hello everyone, my name is Vikas Kumar and today we will discuss about the posterior superior alveolar nerve block. जो posterior superior alveolar nerve block है वो मैक्सिला में मोस्ट कॉमन और मोस्ट इम्पोर्टेंट नर्व ब्लॉक है, क्योंकि ये नर्व ब्लॉक हम लोग तब देते हैं जब हमें पोस्टीरियर टीथ को एक्सट्रैक्ट करना होता है, मतलब कि जो सिक्स, सेवन और एट है, first molar, second molar and third molar, उसको जब निकालना होता है तो उस समय हम लोग देते हैं। चलिए इसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। एरिया एनेस्थेटाइज, देखो जो PSA nerve block area anaesthetize करेगी वो होगी first molar, second molar and third molar of maxilla. One six या फिर टू सिक्स देते हैं, उसमें हम लोग को एनेस्थीसिया जो देना होता है उसमें psa के साथ साथ एमएसए भी देते हैं। ठीक है, जो फर्स्ट मोलर होता है मैक्सिला का उसमें psa के साथ एमएसए देते हैं। इसका कारण यही है कि जो फर्स्ट मोलर का मीजो बक्कल रूट होता है उसमें जो नर्व सप्लाई होता है वो समटाइम्स psa नहीं होके एमएसए नर्व सप्लाई करता है इन 28% ऑफ केस में। ठीक है, तो एरिया एनेस्थाइज ये तीनों maxilla third, first and third molar जो भी है, ये तीनों मोलर्स जो है एनेस्थाइज होगा। उसके साथ साथ जो उसके बक्कल साइड में पेरिस्टियम रहेगी एंड सॉफ्ट टिश्यू देखने को रहेगा, तो वो वहाँ पे एनेस्थाइज होगा। ठीक है, इस डायग्राम के मीडियम से हम लोग समझेंगे। देखिए इसका जो यहाँ पर मीजो बक्कल रूट है, ये आप लाइट येलो कलर देख रहे होंगे, तो वो एनेस्थाइज 28% केस में नहीं होता है। ठीक है, 28% केस में एमएसए नर्व सप्लाई करते हैं। तो बाकी कई जो एरिया है उसको आप एनेस्थाइज कर सकते हैं with the help of PSA nerve block. ठीक है, एग्जाम के पर्पज़ से देखें तो एक कॉमन क्वेश्चन पूछता है कि जो PSA nerve block है उसको और किस नाम से जानते हैं, तो आपको ध्यान रखना है जाइगोमेटिक ब्लॉक और ट्यूबरोसिटी ब्लॉक के नाम से भी जानते हैं। जो एनेस्थाइज करेगा, क्योंकि POSTERIOR SUPERIOR ALVEOLAR BLOCK नाम ही है, इसलिए PSA posterior superior alveolar nerve को ये एनेस्थाइज करेगा और उसका जो भी ब्रांच है उसको। अब किन पेशेंट में हमें नहीं देना है PSA nerve block, contraindicate किस में, ऐसा पेशेंट जो कि हेमरेज का जिसमें चांस बहुत ज़्यादा हो, यानी कि जो हेमोफिलिक पेशेंट होता है उसमें, वो ऐसा पेशेंट जो हेमोफिलिक है और वो ड्रग्स लेता हो ब्लीडिंग जो कि इंक्रीज करने के लिए, वो है क्यूमाडिन्स एंड क्लोपिडोग्रिल। ठीक है, अगर ये ड्रग्स ले रहा है उन पेशेंट में नहीं देंगे क्योंकि वहाँ पर हेमरेज का चांस बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसलिए हम लोग सजेस्ट करते हैं वहाँ पर सुप्रापेरियोस्टियल या पीडीएल इंजेक्शंस।
जो PSA nerve block है वो देखो क्यों देते हैं, देखो minimize the total volume of local anaesthesia solutions administrated as compare to जब हम सुप्रापेरियोस्टियल इंजेक्शन देते हैं वहाँ पर देखो the equivalent volume of anaesthetic solutions necessary for three periosteal injection is 1.8 M L का, जब तीन गुना देंगे वन एट का वो इक्वल तुम्हारा हो जाएगा जो PSA nerve block होता है, ठीक है, उसके, इसलिए हम लोग प्रीफर करते हैं PSA सुप्रापेरियोस्टियल के जगह में। इसका डिसएडवांटेज देखो क्या है कि पहली बात कि एक हेमाटोमा का रिस्क होता है, दूसरी बात कि टेक्निक में प्रॉब्लम होता है जब आप देते हैं तो PSA nerve block में कोई भी बोन का कांटेक्ट नहीं होता है, ठीक है, इसकी वजह से आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है पता लगाना क्या आपका इंजेक्शन है सही पॉइंट पर गया है कि नहीं। तीसरी ये कि second injection necessary for treatment of the first molar, जो कि बताया मीजोबक्कल रूट में 28% केस में सप्लाई नहीं करता है PSA नर्व, इस उसमें करता है MSA नर्व, ठीक है। तो इसी वजह से हम लोग जब भी फर्स्ट मोलर का नर्व ब्लॉक देते हैं उसमें PSA नर्व के साथ साथ नर्व ब्लॉक के साथ साथ हम लोग MSA nerve block भी देते हैं, ठीक है। Now technique, technique क्या होगा, सबसे पहले जो टेक्निक लिखने का सिस्टम है कुछ इस तरह से लिखते हैं। पहले कि कौन सा नीडल यूज करते हैं, तो हम लोग 27 गज का नीडल यूज करते हैं। उसके बाद एरिया ऑफ इंसर्शन, किस जगह पर आपको इंजेक्शंस को नीडल को इंसर्ट करना है, ठीक है, वो जो आप मैक्सिला का सेकेंड मोलर देख रहे हैं उसका म्यूकोबक्कल फोल्ड में, ठीक है, वहाँ पर करना है आपको। टारगेट एरिया पता है आपको, PSA नर्व को ब्लॉक करना है। Landmark mucobuccal fold of second molar, ठीक है, ये होगा यहाँ पर सेकेंड मोलर का। उसके बाद आता है maxillary tuberosity, zygomatic process of maxilla, ये तीन लैंडमार्क आपको ध्यान में रखना होगा। ओरिएंटेशंस ऑफ बेवल, देखो इंजेक्शंस का जो बेवल होता है, जो उसका इन पॉइंट होता है, बेवल जो होता है, देखो ये सिरिंज का जो सुई है तो इसका जो सबसे इन पॉइंट होता है उसको बोलते हैं बेवल, ठीक है। बेवल जो होता है टुवर्ड बोन, बोन के साइड होना चाहिए during the injection. If the bone is accidentally touch the sensation is less unpleasant. अगर गलती से कभी बोन टच हो जाए बेवल से तो पे-, पेशेंट को कम पेन होगा, ठीक है। अगर डायरेक्ट आप बोन पे हिट करते हैं बेवल से तो बोन के अंदर पेनिट्रेट होता है, इसलिए पेशेंट को काफ़ी तेज़ पेन होता है। इस चीज़ को कम करने के लिए हम लोग को बेवल को टुवर्ड द बोन रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट है कि dry with the sterile gauze, जिस साइड पे इंजेक्शन देना है उसको ड्राई करना है स्टेराइल गॉज को। देन टॉपिकल एंटीसेप्टिक्स यूज करना है, ये ऑप्शनल आपको करना है करिए। दूसरा है कि वहाँ पर आपको एनेस्थेटिक देना, टॉपिकल एनेस्थेटिक, ताकि पेन जो पेशेंट को फील हो, कम से कम पेन फील हो, इसके लिए हम लोग टॉपिकल जो कि एल ए जो लिडोकेन होता है उसका टॉपिकल स्प्रे आता है, वो स्प्रे करते हैं वहाँ पर एंड आफ्टर वन मिनट वहाँ पर हम लोग नीडल को इंसर्ट करते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ तक उम्मीद है समझ में आ रहा होगा। अगर आप लोगों को हमारा लेक्चर समझ में आ रही है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप लोगों को इस टॉपिक पर या किसी भी वीडियो से रिलेटेड टॉपिक पर नोट्स चाहिए तो हमारा सारा चैनल जो नोट्स है सारे चैनल पर अपलोड अपलोड है। आप telegram पर आप जाके ले सकते हैं, वहाँ पर पीडीएफ फॉर्म में, सॉफ्ट कॉपी फॉर्म में। मेरा टेलीग्राम का जो लिंक है वो हम डिस्क्रिप्शन पर दे देंगे, या फिर आप एट द रेट लगा के बिना किसी स्पेस के explain dentistry सर्च करेंगे तो वहाँ पर भी आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। तो पेशेंट को हम लोग एडवाइस करते हैं कि आप पार्शली माउथ ओपन करिए, पूरा माउथ ओपन नहीं करवाना है, थोड़ा सा माउथ ओपन करवाना है, ठीक है। देन जो पेशेंट का चीक होगा जिस साइड का, या फिर वन सिक्स टू सिक्स जो भी देना है आप लोग को, उस साइड का माउथ का जो चीक होता है उसको आप खींचेंगे, रिट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, ताकि वहाँ पर विजिबिलिटी अच्छा आ जाएगा। जब आप टिश्यू को टाइट कर दिया, वहाँ पर पुल किए टिश्यू को, ठीक है, तो आप वहाँ पर क्या करेंगे, इंजेक्शन लेंगे। आपको जो सेकेंड मोलर है, जो पेशेंट का सेकेंड मोलर है, उसका म्यूको बक्कल फोल्ड में इंसर्ट करना है आपको, ठीक है। PSA nerve block का सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे इम्पोर्टेंट बोलो कि कॉमन क्वेश्चन जो कि वाइवा में या कहीं पर भी पूछा जाएगा तो आपको यही पूछा जाएगा उसका एंगल कैसा होता है। जब आप वहाँ देंगे तो जो आप सेकेंड मोलर का म्यूकोबक्कल फोल्ड में देंगे वहाँ पर एंगल बनता है, तो एंगल को ध्यान में रखना है कि 45 अक्लूजल प्लेन से 45 पर बनाना है, तीन एंगल बनाना है, अपवर्ड बनेगा, इनवर्ड एंड बैकवर्ड। जो अपवर्ड होता है वो 45 to occlusal plane and inward होता है medially toward the mid line at 45 angle to the occlusal plane and backward posteriorly at 45 angle to the long axis of the second molars. देखो ऐसा नहीं कि तीन को अलग अलग एंगल में देंगे, डालेंगे, ऊपर नीचे करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आपको एक बार अक्लूजल प्लेन से करना 45 पर, ठीक है, जैसे कि अपवर्ड से इनवर्ड से 45 45 हो जाएगा। आप पोस्टरली भी देखेंगे, आप लॉन्ग एक्सिस सेकेंड मोलर उससे भी देखेंगे 45। आपको एक अनुमान लगाना है कि तीनों डायरेक्शन मिल के कहाँ पे 45 हो रहा है, एग्जैक्ट उसी 45 के एंगल पर से आपको इंजेक्शन देना है। इसका हम पिक्चर आपको हम अभी शेयर करते हैं। जैसे कि Instagram में आप देख रहे होंगे कि एक एंगल हम लोग समझते हैं यहाँ से, ठीक है, तो आपका ये 90 हो गया, यहाँ से 45 इसके लगभग बीच में होगा, ठीक है। तो आपको देखना है कि तीन डायरेक्शन जो कि हम अभी बताएं आपको, इन डायरेक्शन को आपको समझना होगा कि कहाँ है। इंजेक्शन देने से पहले आपको उस डायरेक्शन को समझना होगा, उसके बाद पिक करना है आपको, वहाँ पे इंजेक्शन इंसर्ट करना है, ठीक है। देखिए जैसे कि इस डायग्राम देख सकते हैं। और हाँ, एक और बात यहाँ then, ध्यान देने वाली बात है ये है कि जो हम लोग मोलर का मेरे को बकल फोल्ड यूज कर रहे हैं, मतलब वहाँ आप दे रहे हैं, तो वहाँ पर आप इंजेक्शन देख रहे होंगे यहाँ पर कि मो-, मोलर का जो रूट है वहाँ से कितना डिस्टेंस पर दे रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारा जो न्यू न्यू इंजेक्शन देना स्टार्ट करते हैं, आप लोग ये गलती ज़रूर करेंगे। जो पीएसए नर्व का चेक करना वो यहाँ पर नहीं करके उनको लगता है मेरे को बक्कल फोल्ड यहाँ करना होता है, तो हम लोग रूट में कर देते हैं। वो रूट में बिल्कुल नहीं करना है आपको, वहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ के आपको इंसर्ट करना है, ठीक है। इन चीज़ों का आप ध्यान रखिए तो आपका P S A nerve block हमेशा सक्सेस रहेगा, ठीक है। देन क्या करना है आपको, slow slow advance the needle through the soft tissue, आपको आगे बढ़ाते जाना है। कोई भी आपको रेसिस्टेंस इसमें फील नहीं होता है, ना ही डिस्कम्फर्ट होता है पेशेंट को। देखो डिस्कम्फर्ट पेशेंट को इसलिए नहीं होता है क्योंकि कोई भी बोनी कॉन्टैक्ट नहीं है, बोन टच नहीं होता है वहाँ पे, ठीक है। दूसरा बात, अगर आपको रेसिस्टेंस यानी कि बोन से आप टकरा गए हैं वहाँ पर, आपको पता चल रहा है रेसिस्टेंस फील हो रहा है, तो आपको एंगल का जो नीडल का एंगल है उसको चेंज करने की ज़रूरत है। टुवार्ड द मिड लाइन आपको देना है, जो मिड लाइन है उधर करना है, ठीक है। <clears throat> टू ग्रेट, अच्छा सॉरी, जो बोन आपको टकरा के, इसका मतलब ये कि आपका जो नीडल के एंगल था वो, अ, मतलब कि मिड लाइन की तरफ ज़्यादा था, इसलिए वजह से हुआ। तो इसको क्या करना है, विड्रॉ करिए आप पीछे की तरफ नीडल को थोड़ा सा, देन पूरा आपको सिरिंज जो है बेवल ना बाहर नहीं निकालना है बस, ठीक है। Then bring the syringe barrel close to the occlusal plane, जो हम लोग सेकंड मोलर ले रहे थे उसका अक्लूजल प्लेन की ओर थोड़ा सा क्लोज लाना है उसको, ठीक है। देन फिर से इंसर्ट करना है आपको नीडल को। अब डेप्थ क्या होना चाहिए, देखो in adult of normal size, जो नॉर्मल हेल्दी पेशेंट है एडल्ट है, उसमें सिक्सटीन एम एम का डेप्थ होता है इंजेक्शन का, ठीक है। एंड स्मॉलर एडल्ट या चिल्ड्रन जो रहेगा उसमें पेनिट्रेशन डेप्थ होगा टेन टू फोर्टीन एम एम का needle tip. Target area must smaller skull patient, ठीक है। जो हम लोग इंजेक्शन जब, अ, देंगे, एल ए डिपॉजिट करेंगे, उससे पहले हम लोग को एस्पायरेट करना होता है टू प्लेन में। एस्पायरेट का मतलब होता है कि आपको इंजेक्शन को पीछे खींचना होता है, उसमें ब्लड आया कि नहीं आया देखना होता है, ठीक है। जो बेवल होता है उसको आपको एक बार, अ, मतलब देखिए एक बार पहले इंजेक्शन खींचिए, अगर ब्लड नहीं आया फिर इसको रोटेट करिए नाइन्टी डिग्री पर, फिर एस्पायरेट करिए, अगर तब भी निगेटिव है तो, तो जाके आपको slowly over thirty to sixty second तक आपको स्लोली स्लोली डिपॉजिट करना है एल ए को। जो डिपॉजिट कितना होता है, point nine to one point eight M L anaesthetic solutions वहाँ आप देते हैं, ठीक है। Slow withdraw the syringe and wait three to five minute before कोई भी आप डेंटल प्रोसीड्यूर करेंगे, एनेस्थेसिया हुआ कि नहीं उसको चेक करते हैं जब, उससे पहले तीन से पाँच मिनट तक आपको वेट करना है, उसके बाद ही एनेस्थेसिया हमको जाना है चेक करने के लिए। देखिए PSA nerve block जो है उसमें आप पेशेंट से कुछ भी ऐसा उम्मीद नहीं कराएँगे कि वो आपको सब्जेक्टिव साइंस बताए कि क्या दिक्कत, मतलब कि एनेस्थेसिया होने के बाद क्या उनको एनेस्थाइज एरिया पता चल रहा है, ठीक है, इसमें कुछ भी पता नहीं चलता है। Patient has difficult to reaching the region the determine the extension होता है एनेस्थेसिया। तो आपको ऑब्जेक्टिव साइन चेक करना होगा। ऑब्जेक्टिव कैसे चेक करते हैं? फ्रीजिंग स्प्रे से इंडो आइस यूज करते हैं या फिर EPT with no response from the tooth, maximum EPT output eighty to eighty. देखिए एडवांस, उसके बाद है absence of pain during treatment, but जो कि क्लिनिकली यूज करते हैं हम लोग पेरिस्टियल लेते हैं। पेरिस्टियल क्या होता है? एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे फ्लेपराइज करते हैं, ठीक है, उससे हम लोग वहाँ पर चुभा के देखते हैं पेशेंट को पेन फील होता है कि नहीं। तो यहाँ पर आपको एक ध्यान देने वाली बात यह है कि पेशेंट को पेन फील नहीं होगा अगर एनेस्थेसिया होगा। हाँ, पेशेंट फील करेगा, कुछ महसूस करेगा ज़रूर, लेकिन पेन नहीं होगा। एक खिंचाव सा महसूस करेगा, वहाँ पर टेंशन सा जनरेट होगा, पेशेंट को फील होगा कि कुछ हो रहा है वहाँ पे, लेकिन उसे दर्द नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। तो <clears throat> उसके बाद इसका कॉम्प्लिकेशन क्या क्या हो सकता है, तो इसके कॉम्प्लिकेशंस में दो दो कॉम्प्लिकेशन है। एक हेमाटोमा फॉर्मेशन जो कि डिस्कस कर चुके हैं, अगर नीडल टू फार गया पोस्टरली तो टेरिगॉइड प्लेक्सस ऑफ वेन है, वहाँ पर वो पंक्चर करेगा, इंसर्ट करेगा, इसके वजह से हेमाटोमा हो सकते हैं। दूसरा कि मैंडिबुलर एनेस्थेसिया। मैंडिबुलर एनेस्थेसिया क्यों होगा? क्योंकि जो mandibular divisions of the fifth cranial nerve है वो laterally to the PSA nerve, PSA nerve के लेटरली में लोकेटेड है। अगर आप इंजेक्शंस को लेटरली ज़्यादा कर रहे हैं तो मैक्सिला के बदले आप मैंडिबल को एनेस्थाइज कर देंगे। एक कॉम्प्लिकेशन इसका। अगर आप लोगों को मेरा लेक्चर पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को explain dentistry को। एंड अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप मेरा telegram channel है वहाँ पर विजिट कर सकते हैं सेम नाम से, और ये आप सर्च कर सकते हैं एट द रेट लगा के explain dentistry, ठीक है। टेलीग्राम आईडी है explain dentistry. आप कुछ भी बात करना हो हमसे, कोई भी टॉपिक पर नोट्स या वीडियो लेक्चर चाहिए तो आप हमें कमेंट करके या Instagram पर बता सकते हैं। Thanks for watching.